श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंदरमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों इस दिन चंदरमा आपकी कुंडली में 11 भाव में है जी हाँ 11 भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंदरमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब ज़रू दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा, हर मनो कामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरबूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन प्रसंद रहेगा, टेंशन फ्री रहोगे, पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुवात करोगे इस दिन आपको कोई ऐसी खुशी भी प्राप्त हो सकती है, जिसके बारे में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सोच मिलेगा, परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है, इस समय में निवेश करने से आपको चार गुना तक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी income में बड़ोत्री हो सकती है आपको इस समय में धनलाब भी हो सकता है अगर आप business करते है और वो अगर partnership में है तो business partnership में आपको अच्छा लाब इस समय में मिल सकता है इस समय में आपकी married life मदूर रहेगी, घर परिवार में प्यार और शान्ती का माहोल रहेगा, परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए, खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है, आपके partner से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा, यह समय यात्राय क करने के लिए भी बेहतरीन रहेगा, यात्राओं से आपको लाब हो सकता है, बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते हैं या फिर आपके profession के लिए यात्रा करते हैं, तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा, इस समय में आपकी love life में romantic माहोल रहेगा, लव लाइप के लिए द अंकित मिल रहे हैं, खरीददारी करने के लिए समय अनुकोल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शुपसाबित होगा, पढ़ाई में concentrate कर पाओगे, इस समय में चंद्रमा की क्रिपा आपको मिल रही है, चंद्रमा आपको एकाग्र कर रहे हैं, जिस वज़े से कम समय में ज्यादा विद्या इस समय में आप गरहन कर पाओगे, इस समय में आप जैसे चाहोगे वैसे रिजल्ट्स भी ला सकते हो, मेहनज जारी रखना ज़रूरी रहेगा, नोकरी के ख्षेत्र में भी आपको प्रशंसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को बैटना होगा, इस वक्त आप अपनी परसनेलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे, इस समय में आप शोगी नजर आओगे, आप से लोग आकरशित हो सकते हैं, आपकी बोली में मिठास रहेगी, स्वभाव में गंविरता दिखेगी, समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है, जी हाँ ये दिन आपके लिए हर तरे से शुब रहेगा, इस दिन का पूरा लाब उठाए, अटके पड़े काम इस दिन पूरे कर ले, और इस दिन को पूरी तरे से एंजोई करने की कोशिश जरूर करे, इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, आप एनरजिटिक होगे, स्वस्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए, इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा, और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, व्यक्ति को अपने ज इसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है, जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है, और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, दरसल आपके घर में ही कु परिशानियों की जीवन में नकारतमक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते है, कही पर भी उतार देते है, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते है, दोस्तों ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे, और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उनके रखे, साप सूत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चछत के उपर, जि जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वजए से घर के छट को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सूतरा रखें, clean रखें साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते है कोई भी सामान रखते है तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज़्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान र जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती ह आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्य चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शांस्तर के अनुसार इससे स लाकारतमक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है। इसी के साथ और कुछ चीजे हैं जैसे टूटी-फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती हैं वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते हैं तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शो जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीर होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने स तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर कर धन्यवाद